हाई गाईज वेलकम बैक टु दे वीडियो दोस्तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको 30,000 के असपास आने वाले कुछ सभी स्मार्टफोन में फ्लेक्सिब ग्रेड कैमरा होगा और हमने आपके लिए एक ऐसा स्मार्टफोन को भी रखा है जिसमें आपको 8K वीडियो रिकॉर्डिंग का अप्शन मिल जाएगा इसके साथ ही बड़ी बैटरी और 120 वर्ता की फास चार्जिंग का सुपोर्ट और भ हमने इन पांचो स्मार्टफोन को ओपर्फोर्मेंस के बेसिस पर रेंकिंग किया हुआ है तो हम सुरू करने वाले हैं लास्ट के नमर से नमर फाइब से और नमर फाइब पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है यह फोन वर्ल्स थीनेस्ट 5G फोन है एड़ दे सेम टाइम डिजाइन बिल्ड क्वालिटी से तो इस फॉन का जो बैक पैनल है प्लास्टिक होता है या फिर प्लास्टिक से थोड़ा उपर बोल सकते हो फ्रेम जो है वह प्लास्टिका बना हुआ है 6.8 mm के थिकनेस दी गई है मतलब बहुत ही ज़्यादा पतला फॉन है यह 155 ग्राउ में तो इसमें आपको मिल जाएगा डियूल स्टीरो स्पीकर विट डॉल्वी एक्टम साउंड तो स्पीकर के क्वालिटी अच्छी है इस फॉन में आपको 3.5 mm का जैक नहीं मिलेगा और यह फॉन डियूल सिम स्पोर्ट करता है एश्डी कार्ट नहीं लगा पाएंगे बा प्रॉटो ने प्रॉमिस किया है तो यह तक आपको मेजर एंडूड अपडेट मिलेंगे और थ्री एस तक सेक्योटी अपडेट तिंग सील की प्रोटेक्शन मिल जाती है जो कि एक हाड़वेर बेस सेक्योटी होता है इसके साथ ही कुछ में फीचर के बारे में बात करें त तो दो बार चार्ज करना पर सकता है इस फॉन को रिजन सिंपल है काफी पतला और हलका फोन है इसी बज़े से इस फॉन में छोटी बैटरी मिलती है बात करें डिस्पले के बारे में जो की बहुत भी अमेजिंग है इस फॉन में आपको मिलता है 6.5 इंचेस की Full HD Plus P OLED है ओले डिस्पले से थोड़ा से एक लेवल अप मान सकते हैं 144 हर्स का सपोर्ट दिया गया है और यह काफी कमाल की बात हो जाती है 360 हर्स की ट्रस सेंप्लिंग मिल जाती है अप टू 800 नीट्स की पीक ब्रेटनिस मिल जाती है जो की ठीक ठाक ब्रेटनिस लेवल है HDR 10 प्लस हर अंटरगन 778 का ही अपग्रेड़ेड वर्जन है और यह काफी अच्छा चिपसेट है बहुत ही स्टेबल परफॉर्मस निकाल कर देता है शिक से नम पर बना हो है मिंस पावर एफिशेंट है पांच लाग पचास जार के आसपास अन्तुत स्कोर देखने को मिल जाती है जो क बात करें चामे वार में तो इसपने आपको मिलता है ट्रिपल रियर क्याम्रा प्रैंक्री संसर 50 मेंआप के का दिया गया है जो की उएस को भी सुपोर्ट करता है अरे कैम्रे में खेल यह एगर और आपको ठीक ठाक मिल जाएगा मतलब थोड़ी बहुत और ओप्टिमाइज की जोरत है मोटो का हमेशा सी यही रहा हाड़वेर बेस बहुत सारे सेंसर लगा देता है लेकिन उसे अच्छे से एक्जी क्यूट नहीं कर पाता है लास्ट ली प्रैस के बारें बात करें तो 628 के लिए 28000 देने होंगे और 8128 के लिए 30,000 रुपीज देने होंगे 1500 रुपे तक बैंक ओफर मिल जाएगा वह आप जरूर चेक आउट कर लिजेगा पर्चेस करते वक्त लिंक आपको दे दिया है इन सब इस फान फोन के डिस्क्रिप्शन में तो अगर हम इस फोन को स्थम्राइज करें तो अगर नमर फोर पर जो हमने स्पार्टफॉन रखाया यह एक और टोटली वैल्ली फोर मनी स्मार्टफॉन है तो इस फोन का नाम है पोको फोर 5G यह फोन भी रिसंटली लॉंच हुआ है खेर चली जल्दी से जान लेता है इस फोन के बारे में भी स्टार्ट कर लेते हैं डिजाइ अच्छा मिल जाएगा बात करें कुछ बेसिक फीचर के बारे में तो इस फोन में आपको मिलता है डिवल इस्टीरियो स्पीकर विद डॉल्बी एटॉम साउंड स्पीकर की क्वालिटी बहुत ही अमीजिंग है बाइमेटरी के लिए साइट फिंगरपन स्कैनर दिया गया ह इस फोन में आपको आयर बिलास्टर मिल जाएगा वैसे यह फोन डिवल स्पोर्ट करता है एसडी कार्ड नहीं लगा सकते और 3.5 mm का जैक भी नहीं मिलेगा इस फोन में आपको मिलेगा आप आप दबॉक्स एंडुए 12 बेस्ट वन MIUI 13 सो यह फोन पोको लांचर के साथ आत बैटरी और यह अच्छी बात है एक दिन का बैटरी वैकप इस फॉन से भी निकल जाएगा बात करते हैं पर्फॉर्मेंस के बारे में आपको मिलता है स्नैप्राइगन के तरफ से वन अब दा मोस्ट स्टेवल चिपसेट स्नैप्राइगन 870 का 5G चिपसेट यह चिपसेट आपको बहुत ही स्टेबल पर्फॉर्मेंस निकाल कर देता है हीटिंग इशू भी ज्यादा नहीं देखने को मिलती है साथ लाग चाली हजार के आसपास अंततु स्कोर देखने को मिल जाती है जो कि बहुत ही अच्छा स्कोर है एल्प टीडर 5 वाला रैम मिलता है UFS 3.1 का स स्टोर स्टैब दिया गया है वेपर कुलिंग चैंबर 2.0 के साथ आता है जिससे यह फोन बहुत हद तक हीट भी नहीं होता है सो पर्फॉर्मेंस आपको बहुत ही कमाल का मिलने वाला है 6290 एफेस तर गेम प्ले मिल जाएगा इस पॉन से आपको अच्छी बात ये भी है कि इस पॉन में 10 5G बैंड्स का सुपोर्ट दिया गया है बाकी NFC का भी सुपोर्ट दिया गया है चलिए डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं जो की आउटस्टेंडिंग है इस पॉन में आपको मिलता है 6.67 इंचिस की फुल ह्टी प्लस एमोले डिस्प्ले जो की 120 हर्स अड डिस्प्ले के बारे में इस फॉन में आपको मिलता है ट्रिपल डिया गया है जो की ओएस को भी सुपोर्ट करता है जो की अल्ट्रावाइट के लिए है और थार्ट कैमरा टू मिया पिक्सल का है जो की मैक्र फोटो के लिए है रियर कैमरे से 4K में 60FS तक वीडियो कर सकते है वहीं फ्रंट में 20 मेपिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है और इस फॉन का जो फ्रंट कैमरा है बहुत ही छोटा है जिससे मुवीज और वीडियो देखने में और भी जबरदस्त लगता है बाइद वे फ्रंट कैमरे से 1080p में 30FS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते है तो इस फॉन पर सारे 3000 पे तक का बैंक डिसकाउंट एवलेवल है अगर आपके पास ISIC बैंक और कोटक बैंक के डेविट और क्रेडिट कार्ड है तो तो बेस बेरंट जिसका प्रैस 28,000 के आसपास है 25,000 के नीचे मिल जाएगा और पिछले सेल में ये फॉन 22-23,000 के आसपास मिल र चलिए बात करते हैं तीसरे नमर के स्मार्टफून के बारे में और नमर थ्री पर जो हमने स्मार्टफून रखाया ये एक complete package है और true all-rounder स्मार्टफून है तो इस फॉन का नाम है IQ NEO 6 5G इस फॉन में आपको लगवक सभी features अच्छे मिल जाते हैं चाहे वो camera हो, performance हो, display हो, स इस फॉन का डिजाइन बहुत ही यूनिक है साला की complete polycarbonate body है, 8.5 mm के thickness है and 190 gram weight है, also water rappling design दिया गया है तो थोड़ा बहुत पानी गिर जाएगा तो कोई शून ही आएगा, तो design के मामले में ये phone अच्छा है, इसके साथ ही कुछ basic features के बारे में बात करें तो इसमें आपको dual stereo speaker कर मिल जाएगा, जो कि काफी अच्छे quality का यूज किया गया है, IR blaster मिल जाएगा, 3.5 mm का jack अबलेवल नहीं है, इस phone में आप 2 sim लगा सकते हैं, लेकिन HD guard नहीं लगा पाएंगे, biometric के लिए in display fingerprint scanner दिया गया है, ये phone endo 12 पर run करता है, based on phone touch OS 12, और ये काफी सही बात हो जाती ह है, खेर बात करते हैं, कुछ main features के बारे में, तो battery के बारे में बात करें, तो इस phone में आपको मिलेगा 4700 mAh की battery, और उसी को charge करने के लिए 80 वोड का fast charging का support दिया गया है, 12 मिनिट के अंदर 50% battery charge हो जाती है, नॉर्मल और मोटरिक यूज में एक दिन का battery वायका पराम से निकल heating issue बहुत ही कम मिलती है, 750,000 के आसपास अंत्रतो स्कोर देखने को मिल जाती है, जो कि बहुत ही अच्छा स्कोर है, UFS 3.1 का storage है, और LPDDR 4X वाला RAM है, और यह phone में large size vapor cooling chamber का support दिया गया है, जिससे यह phone जल्दी से heat नहीं होगा, चार्ज वी तक virtually RAM भी बढ़ा पाएंगे आप और यह phone 4-5 5G bands को support करता है, तो 5G bands थोड़े से गम मिलेंगे आपको, तो performance के मामले में किसी भी तरह से issue नहीं मिलने वाला है, और IQ ने यह भी claim किया है कि जल्दी आपको BGMI में 90FS तक gameplay मिलने वाला है, ठीर डिस्पले के बारे में बात करें तो डिस्पले भी आपको बहुत पर 1300 nits तक की peak brightness मिल जाती है, HDR10 Plus certified है, डिस्पले को पर score sensation का protection दिया गया है, तो डिस्पले के अंदर कहीं से भी कटोती नहीं की गई है, काफी कमाल का डिस्पले मिल जाएगा आपको, लास्टली कैमरा के बारे में बात करें तो इस फॉन में आपको मिलता है, ट्रिपल रियर कैमरा, प्रैम्ले संसर 64 MP का है, जो की OS को भी support करता है, सैकंड कैमरा 8 MP का है, जो की ultrawide के लिए है, और macro photo के लिए है, ठाट कैमरा 2 MP का है, जो की monochrome संसर है, रियर कैमरे से आप 4K मे 60 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, वहीं front में 16 MP का selfie camera दिया गया है, और front camera से 1080p में 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे, तो practically इस फॉन का camera performance भी काफी अच्छा है, low light में भी काफी अच्छे से perform करता है, और stability भी काफी सही है, pricing के बात करें तो 8128 के लिए 30,000 है, एंड 12,256 के लिए 34,000 है, बट फिलाल इस phone पर 4000 पे तक का discount है, 3000 पे का तो instantly discount मिल जाएगा, अगर आपके पास ICIC bank के debit और credit card है तो, और 1000 पे का coupon available है, जिसा आप directly apply कर पाएंगे, so effectively base parent 26,000 के आसपास मिल जाएगा, और 26,000 में काफी अच्छा package है, यह रहे इस phone के भी pros and cons, चलिए बात करते हैं, अपने second last smartphone के बारे में, और number 2 पर जो हमने smartphone रखाया है, यह phone वैसे तो 35,000 के आसपास आता है, लेकिन फिलाल आपको 30,000 के आसपास मिल जाएगा, और इस price point पर one of the best camera smartphone है, अभी के समय पर इंडिया के अंदर, तो इस phone का नाम है Samsung Galaxy S20 FE 5G, इस phone में आप इसको बहुत सारे premium features मिल जाएगा, जैसे कि यह complete waterproof phone है, reverse charging का support मिल जाएगा, wireless charging का support मिल जाएगा, और भी बहुत सारे amazing features दिये गए हैं, तो चलिए जल्दी से जान लेते हैं, इस phone के बारे में भी, start करते हैं, design and build quality से, तो इस phone का जो back panel है, plastics बना हुआ है, हलाएकि जो frame है, व कुछ basic features के बारे में बात करें, तो इस phone में hybrid SIM slot का option दिया गया है, मतलब 2 SIM या फिर एक SIM और एक memory card लगा सकते हैं, और यह काफी अची बात हो जाती है, 3.5 FM का jack available नहीं है, लेकिन dual stereo speaker मिल जाएगा, जो की काफी अची quality की लगी हुई है, biometric के लिए in-display phone carbon scanner available है, Android 11 पर run करता ह iPhone based on 1 UI 3.1, लेकिन जैसे इस phone को आप purchase करोगे, Android 12 का update मिल जाएगा, और इस phone में आपको Samsung की जितने भी flexive features होते हैं, वो सारे feature मिल जाएगे, battery के बारे में बात करें, तो इस phone में लगावा है 4500 mAh की battery, और उसी को charge करने के लिए 25W का fast charger का support दिया गया है, लेकिन charger आपको out of the box 15W का ही मिलेगा, battery backup सो ज्यादा issue नहीं मिलेगे, लेकिन charging speed काफी कम है, लेकिन camera आपको top class के मिल जाएगे, तो rear side में तीन camera दिये गए हैं, जिसमें से primary sensor 12MP का है, जो की OIS के साथ आता है, second camera 8MP का है, जो की telephoto lens है, और ये भी OIS के साथ आता है, 3X optical zoom को भी support करता है, और third camera again 12MP आपकिसल का है, जो की ultrawide के लिए है, rear camera से 4K में 60fps तक video record कर पाएंगे, front में 32 में आपकिसल का selfie camera दिया गया है, और front camera से भी 4K में 60fps तक video record कर पाएंगे, तो camera performance आपको बहुत ही कमाल की मिलने वाली है, in fact 35,000 के आस पास सबसे बेस्ट camera smartphone इसे आप कह सकते हो, डिस्प्ले के आपकिसारें बात करें तो 6.5 इंचस की Full HD Plus Super AMOLED डिस्प्ले आपको मिल जाएगा, जो की 120Hz Fast Refreshed के साथ आता है, 240Hz की तसम्पिंग रेर दी गई है, अब टू 800 नीट्स की brightness दी है, और डिस्प्ले को पर सी ओ जी 3 का protection दिया गया है, तो डिस्प्ले आपको अच्छा मिल है, इस चिप्सेट को आप डामेंच सीटी 1200 इतना मान सकते हो, 7 नेनो मिटर बना हुआ है, मतला पावर एफिशेंट ये चिप्सेट भी है, 6,50,000 के आसपास अंतोतो स्कोर देखने को मिल जाती है, जो की ठीक ठाक स्कोर है, LPDDR5 वाला RAM है, और यूफस 3.1 का स्टूरे स्ट का सपोर्ट मिल जाएगा, NFC का सपोर्ट मिल जाएगा, NOX security मिल जाएगी, auto call recording भी मिल जाएगा बीना announcing वाला, प्रैसिंग की पात करें, तो ये फोन एक ही storage टाप के साथ एवलेबल है, 8128 के साथ, जिसके लिए आपको 35,000 रुपीज पे करने होंगे, currently इस फोन पर 4000 पे का coupon अपन एवलेबल है, जिससे आप directly apply कर सकते हैं, और 2000 पे तका bank discount भी अवलेबल है, अगर आपके पास SBI bank के credit card है, तो अगर आपके पास SBI के credit card नहीं है, फिर भी ये फोन आपको 31,000 का सपास मिल जाएगा अभी, और इस price पेन पर अगर आपको एक ऐसा phone चीए, जिसका camera quality बह बहुत ही जबरदस्त हो, और Samsung के बहुत सारे premium features हो, तो definitely phone को आप buy कर सकते हैं, 30-31,000 का सपास, ये रहे phone के pros and cons आप पढ़ सकते हैं, चलिए बात करते हैं, अपने last smartphone के बारे में, और number 1 पर जो हमने smartphone रखा है दोस्तो, इस phone में आपको मिलता है Snapdragon 888 वाला processor, 120W का fast charging का support भी मिल जाएगा, तो इस phone का नाम है Xiaomi 11T Pro 5G, वैसे तो इस phone का price 40,000 के असपास होता है, बट फिलाल ये phone आपको under 30,000 मिल जाएगा, वो भी बिना किसी special bank offer के, और 30,000 के नीचे ये भी आपके लिए एक बहुत ही अच्छा smartphone है, तो चलिए जल्दी से जान लेते हैं, इस phone के बारे में 3 की rating दी गई है, तो हलका full का पानी गिर जाएगा, तो कोई issue नहीं आएगा, तो design आपको बहुत जादा अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन ठीक ठाक design दिया गया है, इसके साथ ये कुछ basic features के बारे में बात करें, तो इस phone में आप 2 SIM लगा पाएंगे, लेकिन HD card लगाने का option मिल जाएगा, और सच कहूं, तो इस phone का सबसे जो बेकार पार्ट है, वो है, इस phone का software है, क्योंकि software के अंदर काफी सारे bugs वगएरा देखने को मिल जाते हैं, वैसे इस phone में आपको ब्लास्टर मिल जाते हैं, हार्मन कर्डन दौरा ट्यूनिंग की गई है, और speaker की quality बहुत ही इस phone के battery, और एक दिन का battery wake-up अराम से निकल जाएगा, battery consumption कम होती है, इस phone के अंदर, अगर हम camera के बारे में बात करें, तो इस phone में लगा होगा, triple rear camera, जिसमें से primary sensor 108 में अपकिक्सल का है, और यह Samsung का HM2 sensor है, second camera 8 में अपकिक्सल का है, जो की ultrawide के लिए आता है, और third camera 5 में अ अपकिक्सल का दिया गया है, और selfie camera से 1080p में 60fps तक video record कर पाएंगे, तो rear camera का performance काफी अच्छा दिया गया है, हाला कि फिर भी flagship camera setup नहीं है, थोरी बहुत अभी इंप्रोब्मेंट की जरुरत है, डिस्पे के बारे में बात करोगे, तो display आपको best in class मिल जाएगा, इस phone के अंद गया है, and 480 Hz का touch sampling rate भी मिल जाएगा, and also HDR10 plus certified है, and up to 1000 nits के peak brightness भी मिल जाएगी, display के उपर Corning Gorilla Glass Victus का protection दिया गया है, जिसे आप COG7 भी कह सकते हो, तो देखा जाएते, इस phone का जो best part है, वो is phone का display है, और battery backup और charging speed है, बैसे performance भी आपको काफी अच्छा मिलने वाला है, इस phone मे 5 nm पर बना हुआ है, मतलब power efficient है, 8,20,000 के आसपास अंतुतो score देखने को मिल जाती है, जो की काफी कगरा score है, UFS 3.1 का storage है, LPDDR5 वाला RAM है, और ये phone 13 5G bands को support करता है, तो देखा जाएतों, performance में भी कहीं से भी cut होती नहीं की गई है, लेकिन Xiaomi के phone में हमेशा से यही problem रहा है, कि optimization ठीक से नहीं करते हैं लोग, तो थोड़ी बद performance में inconsistency देखने को मिलती है, also 4G plus carrier aggregation का support मिल जाएगा, NFC का भी support है, pricing की बात करें, तो फिलाल आपको 8128 के लिए 36,000 रुपे देने होंगे, और 8256 के लिए 38,000 रुपे, और अगर आपको 12 GB RAM और 256 GB storage चीए, तो उसके ल discount है, जो कि आपको सभी bank के debit और credit card पर मिल जाएगा, और अगर आपके पास SBI bank के credit card है, तो 7 से 8,000 रुपे तक का instantly discount मिल जाएगा, and effectively base variant आपको under 30,000 मिल जाएगा फिलाल, और इस price point पर absolutely best smartphone है ये, बस इस phone के software में थोड़े बहुत bugs वगरा देखने को मिलेंगे आपको, लेकि इस phone के pros and cons आपढ़ सकते हैं, तो guys यही थे इस list के top 5 best phone अंडर उपीस 30,000, दो तिन और smartphone आ सकते थे इस list के अंदर, जैसे की IQ9 SC 5G, Nothing Phone 1, और OnePlus Nord 2T, ये तीनों smartphone भी इस list के अंदर आ सकते थे, लेकिन इन तीनों से better smartphone मैंने आपको बता दिया है, बाकि भी आपका कुछ doubt और confusion रहे गया है, या फिर कुछ भी suggestion देना है, तो आप comment कीजिए, या फिर आप Instagram पर भी आ सकते हैं, इसके साथ ही मैं आपको मिलता हूँ next video में